जीवन की वास्तविकताओं को समझे बिना कल्याण निहित नहीं हो सकता। सामान्य जीवन जीने को क्या है? जैसे जी रहे हैं, ऐसे जिया जा सकता है। परंतु जीवन के वास्तविक प्रारूप को समझने के लिए, उसको परखने के लिए हमारे जीवन के जो आवश्यक कदम हैं, उन्हें हमें उठाना तो होगा। बहुत बार तो ऐसा ही होता है। हम ये जान ही नहीं रहे होते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। हमें ये बोध ही नहीं होता कि हम किस ओर जा रहे हैं। हमें इसकी समझ ही नहीं होती कि हमें क्या नहीं करना था और हम वही करते चले जा रहे हैं। यही यही तो जटिलता है, यही तो समस्या है, यही तो हमारे जीवन के वास्तविक गंतव्य में बाधा है। हम इसी भ्रमजाल में उलझे, हम इस भ्रमजाल के वशीभूत हैं, इस भ्रमजाल के चक्कर में हम फंसे हुए हैं और हमें जो नहीं करना चाहिए वही करते जा रहे हैं और जो हमें करना चाहिए था उससे हम दूर भाग रहे हैं, उनसे हम बच रहे हैं, उनसे हम कतरा रहे हैं। और जब ऐसा हो रहा है, हम ऐसे चल रहे हैं, तो जीवन की रूपरेखाओं के वास्तविक सुख, वास्तविक अनुभूतियाँ हमें कैसे प्राप्त हो सकती हैं? फिर तो नहीं ही होना संभव है। फिर तो उनकी प्राप्ति का ना होना ही स्वाभाविक है। हम अनेकों बार थक कर हार कर बैठ जाते हैं, अपना ही माथा पकड़कर बेचैन हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, व्याकुल हो जाते हैं कि कि ओह, हमारे जीवन में ये सब क्या चल रहा है। परंतु वास्तविक सत्य तो यही है कि जीवन में जो कुछ भी चल रहा है वो हमारे ही क्रियाकलापों का परिणाम, वो हमारे द्वारा ही तैयार किया हुआ जाला है जो हमने ही जानबूझकर जाने में या अनजाने में बुन डाला है। गलतियाँ जानबूझकर हो या फिर अनजाने में, परिणाम तो आता ही है, नुकसान तो होता ही है, और उस नुकसान के कारण ही हमारे जीवन में ये नकारात्मकताएँ आकर पनप जाती हैं, जिनसे हम अक्सर बेचैन और व्याकुल हो जाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें अपनी गतिविधियों को परखना होगा, समझना होगा कि हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था। इन फैसलों को हमें खुद ही लेना होगा, तभी हमारे कल्याण की राहें तैयार हो पाएँगी।